कि नमस्कार दोस्तों स्वागताब करें चैनल गोवित गोपाल में फिरसे एक बार दोस्तों समाचर में हमाले का है यह पांच खबरेंग खबरों को बतानेफिस पढ़े मैं आप से आप कि अगर आपने में चैनल को अभी तरह सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल बटन को दबागे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथ में दबागे बेल आइकन को भी तक मेरी हर वीडियो कप्टेट आप तक पहुंच सके सबसे पहले और दोस्तों इस वीडियो को सबसे पहले हम बताएंगे कि परिच्छा में बैटने वाले आवयदन करने वाले बैटियों मैं से 44,135 निरेस्ट हो गए उनके निरेस्ट होने का कारण उनके द्वारा दो दो बार फॉर्म भना भी है और भी कई तो टेर रही हैं जिनकी वैसे 44,135 निरेस्ट हो गए हैं कम इतने आवयर्ति आप परिच्छा में नहीं बैठ सकेंगे इसके के दूसरी कारण बताना चाहेंगे कि 30 अक्टूबर 2018 को चैलूम कापकास मादमी से जब परिच्छा में निरेस्ट कर दिया है उसका पत्र कल जारी हो गया था और साथ ही साथ सभी राजकी है सासकी और मानता अर्दवार्सिक परिच्छा है तो आज बरिच्छा है शुरू होंगी चैलूम कापकास नहीं हिरेगा तीसरी ख़बर में आपको बताना चाहेंगे कि वोटर लिस्ट पुनरिच्छड का कारेकरम 30 अक्टूबर तक है इसको एक महीने बढ़ा का 30 नवंबर कर दिया गया है ती एक महीने और यह कारेकरम बढ़ाया गया है निर्वाच नर्दकाई द्वार लेकिन समस्य यहां आती है कि इसमें 18 नवंबर को एक बूत लगाया जाएगा जिसमें निर्वाच लगों को अपनी आपतियों और संसुतन कंदे के लिए मुका अफसर मिलेगा वह विसेश पूरे दिन वहां पर बैठेंगे और कारे करेंगे लेकिन समस्य यहां आती है कि 18 नवंबर को ही यूपी टेट 2008 की परिच्छा है याई ऐसे अभियरती जिन में मुक्यता है सिच्छा मित्र हैं सिच्छा मित्र की डूटी बैलो कारे में लगी हुई थी और बैलो कारे कर भी कि 18 नुमर के बूद को किसी और दिन के लिए लगाये जाएगा रकए आताय नुमर कаг यूपीर पशले सिच्छा मेत्र के लिए जब से इहमकार है उसको लोग ता पर बूदकर नहीं जा पाएगे इससमद्म पर करेंगे जिलाद सिच्छा मेत्र संगठन की है तो देखते है जिलादिकारी मोदेश में क्या नहीं नहीं लेते हैं कि निवार्चन का मामला है और इसके बाद हम चौती ख़बर आपको बताना चाहेंगे कि कल लखनो में मुख्मंत्री जी को मीटिंग हुई वो केवल भाजपा संकेटन मंत्री मंदल के आपास ही सिमट कर रह गई क्योंकि जाना जाता है कि इस मेटिंग में केवल कुछ फेर बदल होने थे भाजपा के मंदल संभीती में लेकिन इनी परिवर्टन के अंतरगत ही पूरी बैठाक संपन हो पाई सिच्छा मित्रों से संब्दित कोई भी नेड़न है नहीं ले पाई जैसके पिछली वीडियो में बता नॉम्मर की मीटिंग में रखे जाएंगे यानि कि सिच्छा में इतनों के लिए विचारों मरस्ता की बैठक अब एक नॉम्मर को होगी इसके रहता हम अब आखरी पांच में नियुजाब आपको बताना चाहेंगे कि जो कि थोड़ी बहुती अजेंट नियुज है क्योंकि अब से बच्छों के स्कूलों में ओलिम्पियाड होते हैं यहां पर अध्यापकों का एक और टेचिंग प्रॉपेस्टिन बहुता है उस परिश्चा में आप ऑवेदन करेंगे और फीच मातर प्यावल 500 और 590 टे रखिया है तो जब आपी जमा करेंगे तो आप उसमें जो भी आपकी रैंक आएगी उसमें से टॉप जो होंगे उनको कैस प्राइज भी दिया जाएगा यह हम बताते हैं कि सौ से ज्यादा कैस प्राइज हैं जो एक लाग से पांच लार तक हैं दो विजयताओं को ऑक्सपोर्ड युनि प्राट फोन भी दिया जाएगा तो यह सारे इनाम हैं जो भी इस परिश्चा को देंगे से चक और अपने अनुसार रैंक लाएंगे इसके अनुसार इनको नाम दिया जाएगा और साथ के साथ 31-10-2018 यानि कल 31 अक्टूबर इसकी लास्ट एट है थोड़ा लेट हो गए यह जिला अधिकारी जिला बेसे सिच अधिकारी अली गणन ने यह पत्र जारी कर सभी सिचकों को सूचित क्या है कि इसको आप इसमें चाहिए आप आप इदन कर सकते हैं लिके सबसे मुख्य बात कि यह मात्र स्वेच्शिक है कोई भी आनिवारता नहीं है किसी हर अध्यापको भरना आनिवार नहीं है आपके इच्छा है तो इससे आप भर सकते हैं जो पड़ाई से संबंदरी टेस्स देना चाहते हैं उसको भर सकते हैं और इसके लिए आपको www.tpo.india.org इसमें www.tpo-india.org पर आप जाके रिश्टेशन कर सकते हैं चाहिए मैं इसका लिंक नीचे डिस्केशन में दे दूगा आप जाके इस फॉन को भर सकते हैं और इसके संबंदरी जितना भी सिलेवस है पैटन है कॉस्टन पैटन क्या आएगा कैसे कर आएगा सब की जानकर इस पैटन करना चाहिए कर सकते हैं तो दोस्तों यह थी आज की पांच ख़बरें जो आज हमने आपको बता ही है और ऐसी ही ख़बरें आपको देते रहेंगे बेसे इस इच्छा से जड़ी हुई है पर इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए साथ में दबाईए पैटन को तक मेरी हर वीडियो अप्टेट आप तक पॉस सब्सक्राइब प्लीज दोस्तों इस पीडियो को लाइकन से जरूर कर दीजिए मैं हूँ आपको साथी गोपाद जिंग नमस्कार